नमस्कार दोस्तों, मैं monu sagar और आप देख रहे हैं Royal Enfield tips and trick. आज हम बात करने वाले हैं रॉयल एनफील्ड कौन सी बाइक करनी चाहिए। इवन ये बहुत मतलब ट्रिपिकल सवाल है कि कौन सी गाड़ी खरीदनी चाहिए और आपके लिए कौन सी बेटर रहेगी और आपका यूज़ क्या है। सबसे पहले हम इस चीज़ के बारे में बात करते हैं। अगर आपका डेली 10 से 15 किलोमीटर चलाते हैं और कोई मार्केट के अंदर रहने वाले हैं तो आपके लिए सबसे बढ़िया गाड़ी है स्टैंडर्ड। इवन उसके अंदर सेल्फ स्टार्ट नहीं है और ना ही डिस्क ब्रेक है, पर बहुत बढ़िया गाड़ी है, कमाल की और सिंपल है, ब्लैक कलर में आती है। इसके बाद बात कर लेते हैं इलेक्ट्रा की। देखो इलेक्ट्रा के अंदर क्या है, मतलब मॉडिफिकेशन करना है तो बहुत बढ़िया गाड़ी है और इसको आप कोई सी भी टाइप का मॉडिफिकेशन करा सकते हैं। मेरे पीछे आप देख सकते हैं दो चार मॉडिफिकेशन कर रखे हैं जो राजपूताना कस्टम ने कर रखे हैं और बहुत ही कमाल के नज़र आते हैं। और हमारी रॉयल एनफील्ड में अगर मॉडिफिकेशन के मामले में सबसे पहले नंबर वन पर रखी जाए तो इलेक्ट्रा बहुत बढ़िया है, ठीक है, जिसमें सेल्फ स्टार्ट और डिस्क ब्रेक भी है और लुक भी ठीक ठाक है, उतना बुरा नहीं लगता, अच्छा लगता है। इसके बाद करते हैं क्लासिक मॉडल के। क्लासिक एक ऐसी गाड़ी है कि आज के टाइम पे जो मार्केट में सबसे ज़्यादा रॉयल एनफील्ड की जो बाइक बिकती है वो है क्लासिक, ठीक है, क्योंकि क्लासिक में आपको मन चाहा कलर मिलता है। जितने कलर आपको क्लासिक में मिलते हैं इवन शायद ही किसी में मिलते हो, जो चाहे 500 सीसी की बात कर लें या 350 सीसी की बात कर लें। अभी भी क्लासिक के अंदर हमारा कुछ ना कुछ कमी है, जैसे कि हमारा जो नॉर्मल क्लासिक है ब्लैक वाली, मतलब जो गन मेटल ग्रे नहीं है, उसके अंदर रियर डिस्क ब्रेक तो है पर नॉर्मल के अंदर नहीं है और ना ही हमारा फ्यूल इंडिकेशन है। तो ये कमी हमारी दूर करती है थंडरबर्ड। और रियर डिस्क ब्रेक भी आता है और ट्रिप मीटर काफ़ी मतलब काफ़ी एडवांस है क्लासिक कंपेयर टू थंडरबर्ड। और हमारा एक बड़ा टैंक, हम चाहते हैं कि लॉन्ग राइड करने वाले बंदे के लिए थंडरबर्ड बहुत बढ़िया गाड़ी है, रियर डिस्क ब्रेक और इवन आपको एक बड़ा टैंक चाहिए होता है, वो कमी आपकी दूर करता है थंडरबर्ड। थंडरबर्ड बहुत बढ़िया गाड़ी है। और कंपेयर टू करेंगे अगर मतलब हमारा बजट जो है, बजट में भी कोई ज़्यादा फ़र्क नहीं है, 10 से 15 हज़ार रुपये के बजट के अंदर आपको ये सारी कमियां आपकी दूर हो जाएंगी। और इसके ऊपर अगर जाते हैं तो आपको 500 सीसी खरीदनी पड़ेगी। और 500 सीसी में अगर सबसे पहली गाड़ी लेंगे तो मेरी पसंद सबसे नंबर वन पे स्टैंडर्ड, बस। इसके बाद आगे की कहानी सारी ख़त्म है। तो यही है, आप लोग अपने अकॉर्डिंग अपने हिसाब से अपनी गाड़ी चॉइस कर सकते हैं। स्टैंडर्ड सबसे बेटर है, लो मेंटेनेंस है और कम बजट के अंदर और लोकल और टशन दिखाने के लिए सब कुछ ज़रूरत है आपकी, उसके अकॉर्डिंग आपको कौन सी गाड़ी लेनी चाहिए। तो यही था, यही यहीं पर आपके सारे कॉन्सेप्ट दूर हो जाते हैं। और फिर भी अगर आपका क्या सुझाव है कमेंट सेक्शन में बताइए, कहाँ कोई कमी रही वो कमेंट सेक्शन में बताइए। नेक्स्ट वीडियो बनाएंगे जल्दी, ये सारे टॉपिक दोबारा कवर करेंगे और अच्छे से इम्प्रूवमेंट करेंगे। फिलहाल के लिए वीडियो में इतना ही। जय हिंद, वंदे मातरम।